Finally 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 Lakhan भाई आ चुके हैं और लाइव आपने देख ही लिया होगा। एक्चुअली में मैं इससे पहले जब वीडियो बना रही थी, उस टाइम लाइव हुआ। तो बाद में मैंने पूरा लाइव सुना और ये वीडियो मैं रात में रिकॉर्ड कर रही हूँ। हो सकता है मैं ये सुबह पोस्ट करूँ। तो वीडियो जो लाइव हुआ उसमें काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई। भाई इधर उधर से बहुत सारी चीज़ें टॉन्टिंग और बहुत सारी चीज़ें बोली जा रही थी, बाप बाप किया जा रहा था तो बहुत लोगों को आईना दिखाया, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें बताई गई। भाई एक्सपोज काइंड ऑफ़ वीडियो था। तो देखिए, एक इंसान जो अपने पे अंदर ही रखा हुआ था, कुछ नहीं बोल रहा था, लेकिन फाइनली उसको अपने थोड़े बहुत प्रिंसिपल्स भी तोड़ने पड़े, क्योंकि बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं और आज तो हद ही हो गई। भाई वहाँ मुंबई पहुँच गए, लखन के दुश्मनों के घर, यानी कि विवेक चौधरी के घर, पूरी फैमिली भम्मू पाई। तो friends welcome to my channel I thank you so much आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग बहुत ज़्यादा मेरी बातों से एग्री भी हो रहे हैं और चैनल को भी बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। Thank you so much सभी लोगों को बहुत बहुत thank you. तो आज लाइव देख के देखिए बहुत दुख भी हुआ कि एक इंसान को पूरा मतलब अकेला छोड़, अकेला कर दिया गया है। फैमिली जब बाहर वालों से लड़ना होता है तो इतना you know difficult नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे जो लड़ाई है वो फैमिली वालों से ही है, फादर मदर से ही है और सोशल मीडिया पे या सोशल मीडिया पे आ चुकी है। और मैं कह रही थी कि डे बाय डे बहुत सारी चीज़ें जो ऊपर से दिखाया जा रहा है वैसा नहीं है, अंदर की चीज़ें बहुत अलग हैं जो कि आज खुल के आ भी गई। तो जैसे कि लखन भाई के मैं कुछ पॉइंट्स लूँगी आज की लाइव में जो जो मेन बातें हुई हैं। अच्छा मैं ये भी कहना चाहती हूँ, जो लोग न्यू आ रहे हैं चैनल पे प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा। ठीक है, कुछ लोग बाप का ज्ञान दे रहे थे, है ना। पिछली बार भाई मेरे एक दोस्त ने इनके बाप के बारे में बोला था तो रो रो के फ़ोन किया था, वीडियो डिलीट करवा दी थी, भाई मेरी वीडियो डिलीट कर दे, है ना। खैर जितनी सुनने की हिम्मत रखो ना उतना ही बोलना। बाकी इस बार आपको पता चलेगा क्योंकि पब्लिक अंधी नहीं है। मेरे लिए जितना बोलोगे उसका मैं डबल बोलूँगा और यहाँ पे आके एक्सपोज भी करूँगा। तो भाई ये सब चीज़ें बोली जा रही हैं किसके लिए? ये सब जिसने भाई बाप बाप कर रहा था। अरे भैया विवेक चौधरी, हाँ बोलो तो सही, अब तुम बोलोगे, अब जब मैं इस बार मैं सुनने नहीं वाला, इस बार डबल ट्रिपल होके आएगा। और ये जो लाइव आई है मेरे ख्याल से जब वो वीडियो वहाँ पे पब्लिक कर दिया है विवेक चौधरी ने अपने चैनल पे, उसके बाद ही ये लाइव हुई है। और आज लाइव स्ट्रीम में मुझे कीर्ति भी दिखी, कीर्ति ने भी भैया बोल दिया कि बाहर वाले तो तभी बोलते हैं जब अपनों वालों, अपनों में, घर के अपनों में फॉल्ट होता है। तो नाराज़गी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा उसकी भी है, ठीक है। बाकी ज़्यादा तो उसने नहीं बोला लाइव में, मेरे ख्याल से ग्यारह मिनट कुछ का लाइव था। और <clears throat> टॉन्ट बाजी चल रही, फिर कमेंट डिलीट करते हैं। आ, बाहर वालों को चांस मिल, तभी मिलता है जब घर के लोग, मतलब घर के अपने ही ऐसे आ, होते हैं, है ना। और अपने उस विवेक चौधरी को भी बोला गया कि अपने बाप का भी ख्याल कर लो कभी। वैसे लोगों को तो पता ही है, काफ़ी लोगों को, और अगर कायदे में रहोगे तो फ़ायदे में रहोगे। तो विवेक चौधरी जो कि उसने कंट्रोवर्सी शुरू कर दी है। बाकी और भी बहुत सारी चीज़ों पे बात की गई, जो अपार्टमेंट I mean जो विला जिस पे बोला जाता था कि मेरा विला है ना, मेरा फ्लैट दिया हुआ है हमने डलकोट में जाते हैं, तो उसकी भी भैया खोल दी कि मैं रेंट रेंट कर रहा था कि मुझको पहले मैंने कई बार ऐसे बोला रेंट पे मैं अगर इस बार आप चाहते हो रहना तो मैं रहूँगा, लेकिन मैं इसका अच्छा खासा रेंट दूंगा, रेंट लेने से भी मना कर दिया। और जब मैं जा रहा हूँ तो वो कह रहे हैं नहीं नहीं, वो हमने गुस्से में बोल दिया, निकलने की ज़रूरत नहीं है। कई बार पहले भी मुझे चार पांच बार बोल चुका है घर छोड़ दे, घर छोड़ दे। वैसे बहुत सारी चीज़ें और भी बोली गई हैं। एक वीडियो दिखाई किसी ने, एक घंटे की थी भाई, उस वीडियो का और फैन पेज की भी पोल खोल दी आज किसने भाई, लखन ने। एक वीडियो दिखाई, वो एक घंटे बाद डिलीट भी कर दी थी। हालांकि उस वीडियो को देखिए लोग डाउनलोड कर देते हैं, तो डाउनलोड करके किसी ने भिजवा दिया था और किसी फैन पेज ने उसका लिंक डाला था, अनलिस्टेड लिंक था। अच्छा, ये चीज़ बीच में भी आई थी कि अनलिस्टेड लिंक होता है, वीडियो तभी दिखती है जब आपके पास या फिर उसका लिंक हो या फिर आ, मतलब आपके पास चैनल का एक्सेस होगा। तो फैन पेज के पास कैसे आया लिंक, या फिर फैन पेज का खुद का बनाया हुआ है इनका, तो देखिए वो बात तो पहले शुभी ने बता दी थी, है ना। और या फिर फैन पेज के पास यूट्यूब का चैनल है, तो उस चीज़ को भी बहुत जा जाके कि भगवान आपको मतलब बद्दुआएं तक देने लगे थे ना ये मिस्टर रावत। तो मैं यहाँ पे पूछना चाहती हूँ, अब क्या कहेंगे आप? या फिर फैन पेज आपका है, ठीक है, या फिर भाई लिंक कैसे आया, वो अनलिस्टेड लिंक का साइन होता है। लोगों को बहुत नॉलेज है आजकल, शायद आपको पता नहीं है, तो इन चीज़ों से आप पकड़े गए। फिर लोगों ने मुझे वीडियो भेजी थी, खैर उस वीडियो में क्या क्या था, लखन ने उस वीडियो की भी बात करी है जिसमें पेरेंट्स का योगदान है ना, और बहुत सारी चीज़ें बोली गई थी कि लखन ने टैटू कराया था अपने हाथों पे, तो उसमें लखन ने ये भी बोला है कि टैटू है, आज भी है, और आपको मैंने कभी बुरा बोला भी नहीं है, और आज भी लखन चुप है, लेकिन देख रहा हूँ कि आप किस निचाई के लेवल तक गिरते जा रहे हो, तो नीचता पे गिरते जा रहे हो, ये बोला लखन ने। और जितना नीचता पे गिरोगे, मैं नीच तो नहीं बनूंगा, लेकिन हाँ मैं एक्सपोज ज़रूर करूंगा। तो लखन ने एक्सपोज वाली बात बोली है आज अपनी लाइव स्ट्रीम में। तो क्या आपको लगता है दोस्तों भम्मू और पाई चुप हो जाएंगे, या फिर चुप रह के वीडियो बनाएंगे और टॉन्टबाजी का जो कार्यक्रम है वो वहां से विवेक चौधरी करेगा? तभी तो गए थे मुंबई। हाँ, आप ये बोलते हो कि लखन मेरे पास आया और उसने घर मांगा, तो इस चीज़ को भी क्लियर करते हुए लखन ने बोला कि मैं उनके पास नहीं गया था, उन्होंने मुझको बुलाया था और दस दिन का टाइम है।
घर खाली कर दे। उन्होंने कई बार मेरे फ्रेंड को फ़ोन करके बोला कि उसको बोल दो और मैं घर खाली जब जब करता हूँ तो मुझको बोल देते हैं कि गुस्से में बोला था। चार पाँच बार हो चुका है ऐसे पहले भी। इस बार मैंने बोला कि अगर चाहते हो कि मैं इस घर में रहूँ तो आप मुझसे एक अच्छा सा जो घर का रेंट है वो मैं दूँगा। कल को फिर कोई आ जाए और फिर मुझको कोई इस घर से बाहर ना निकाले। तो पूरी सच्चाई आपने उस वीडियो में नहीं बताई। खैर, मैं गया भी नहीं था, किसी ने, आपने ही मुझको बुलाया था। जहाँ तक बिज़नेस पैसे की बात है, मैंने तीन चार साल से कोई पैसा नहीं लिया। और फिर भाई शादी की भी बात क्लियर करी गई है कि मैंने अपनी शादी पे भी पैसे लगाए हैं, जो कुछ टाइम पहले ही इनकी शादी हुई है, अब तो एक साल होने जा रहा है। नीतू को लोग टारगेट करते हैं, भाई इसने पैसे के लिए शादी करी, है ना? तो यहाँ पे आज ये बात भी क्लियर हो गई कि <clears throat> अमीर घर देखकर लोग कहते हैं कि उसने शादी करी तो <clears throat> नीतू ने पैसा लगाया और उसी नीतू ने अपनी शादी में पैसा लगाया, लेकिन हम कभी बोले नहीं इस बात को। वहाँ जो ग्रैंड फ़ंक्शन हुआ था, उसका आधा जो खर्चा था, उसको डिवाइड किया गया था, आधा नीतू ने और आधा मेरी फैमिली ने लगाया था। तो इस लेवल पे मत लाओ कि मैं बोलने पे आ जाऊँ। कुछ और लोग हैं जो एक्सपोज कराना चाहते हैं, फिर तैयार रहो। If you will give it then definitely be ready to take it. कुछ लोग मुझको मैसेज कर रहे हैं कि अपनी you know प्यार में ऐसा हो गया, उसको प्यार करता है। कुछ लोग शादी के इतने साल बाद भी बीवी को चीट कर रहे हैं। ओ माय गॉड, ये पता नहीं किसके लिए निशाना था इनका कि इतने साल बाद भी। तो बीवी को मैं प्यार नहीं करूँगा तो क्या किसको प्यार करूँ, है ना? बीवी को ही प्यार करूँगा। और जब फेरे होते हैं तो पंडित जी ने बोला था कि नफरत करने के लिए तो नहीं बोला था, उसकी केयर करने के लिए उसके साथ हमेशा खड़ा रहूँगा सही चीज़ में। और नीतू मेरी वाइफ है, मैं प्यार नहीं करूँगा तो कौन करेगा? आप अपनी बीवी को प्यार करो, आप मुझसे हेट कर रहे हो कि अपनी बीवी को प्यार कर रहे हैं, तो ये चीज़ तो सही नहीं है। मतलब ये वाली चीट वाली चीज़ मुझे समझ नहीं आई किसके लिए बोला गया। मैं हर ठीक चीज़ में उसके साथ खड़ा रहूँगा और प्यार भी करूँगा, वो भी साथ खड़ी है। बाकी सब्सक्राइबर्स मेरे साथ खड़े हैं, मेरी सिस्टर मेरे साथ खड़ी है, और उन्हीं सब्सक्राइबर्स को आप बोल देते हो फेक चैनल्स, पेड चैनल्स, और मतलब बोल दिया जाता है ऐसे। आप टॉन्ट मार रहे थे, जितना बोलते हो उसका मैं अब डबल बोलूँगा। आपने मुझको दोगला बोला, दोगला क्या होता है मैं आपको टाइम पे आने पे बताऊँगा। बाकी आप कह रहे थे बाप का प्यार बोल रहे थे, बाप की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़, और मरने के बाद भी बाप का नाम यूज़ किया। तो कहीं ना कहीं ये दादाजी के लिए शायद मेरे को लग रहा है ये बात बोली गई है कि अटैचमेंट बता रहे थे, संघर्ष बता रहे थे फादर का क्या होता है। तो इतना मत बोलो, इतना मत करो कि मेरा मुँह खुले। और फिर इस बारे में कुछ ज़्यादा नहीं बताया, लेकिन कहीं के ना रहो।
कि अपना इतना भी मत बोलो इन सब चीज़ों पे कि मैं अपना मुंह खोलूँ और फिर आप वीडियो तक ना बना पाओ। आज आप ये सोच रहे हो कि ये सब चीज़ें करके आप मुझको परेशान कर दोगे, तो ऐसा नहीं है। मैं बहुत सहन शक्ति हूँ, मेरे अंदर <clears throat> लोग, आप लोग अगर सौ लोग भी एक हो जाओगे, है ना, अगर मैं सच्चा हूँ, ठीक है, तो आप मुझको परेशान नहीं कर पाओगे। और मैं यहीं खड़ा हूँ, जितना सुन सको। लास्ट में उन्होंने यही बोला कि उतना ही बोलना, मैं उसका डबल बोलूँगा, सोच समझ के बोलना। मेरी पहले भाषा समझ नहीं आई थी तुम्हें, और नीचता पे नहीं उतरूंगा, लेकिन हाँ मैं आप लोगों को एक्सपोज ज़रूर करूँगा। फिर खैर आज का जो लाइव था उसमें बहुत सारी चीज़ें, चाहे घर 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 के लिए बोलना, जैसे आजकल बोला गया था, उन्होंने अपनी इंस्टा स्टोरी पे भी लगाया था कि कोई रेंटेड मैं विला या फ्लैट लूँगा, तो उसके लिए भी बोला है कि कई बार ये सब चीज़ें हो चुकी, लेकिन मैं हमेशा से, मैंने इस बार भी बोला आप रेंट लो, तो वो रेंट लेते नहीं है और ऐसे होता है। और शादी का खर्चे का भी बताया गया कि शादी का खर्चा भी लोग नीतू को टारगेट करते हैं, र्यूमर्स फैलाते हैं, तो वो इस तरह से। बाकी ये चीटिंग वाली बात मुझे इतना क्लियर नहीं हुई किसको टारगेट किया जा रहा है। तो ये था फ्रेंड्स लाइफ। और दुख होता है जब सोशल मीडिया पे पेरेंट्स और बच्चे इस तरह से लड़ रहे हैं। जय हमने सोचा था कि घर वहाँ पे आके आप एयरपोर्ट पे जाओगे, लेकिन घर की चीज़ों को आप किसी और को बता रहे हो, बाहर वाले को, जैसे इसने भी बोला, आ, कि कृति ने भी बोला कि आ, जब बाहर वाले, है ना, बोल, बाहर वाले तो बोलेंगे जब घर के लोग फ्रॉड हैं, घर के अंदर वाले फ्रॉड हैं, तो कहीं ना कहीं उसने अपने मदर फादर को ही बोला है। और ये सब चीज़ें और गंदी होती जा रही हैं और ख़राब लगने लगी हैं। बाकी आज की वीडियो, ये जो लाइव स्ट्रीम हुआ था, आ, मेरे ख्याल से अब आ चुके हैं, तो अब इनके तभी आज दो वीडियोस भी आ गए थे जो मैंने बताया था। तो देखिए बहुत सारी चीज़ें अब और ज़्यादा डर्टी होंगी। भम्मू की तरफ से और पाई की तरफ से बहुत स्टेटमेंट्स आए थे, लेकिन फाइनली एक पेशेंस रखने वाला इंसान आज बोल पड़ा। जब उसने देखा कि मेरे खुद के माँ बाप मेरे दुश्मनों से मिल रहे हैं, वो दुश्मन जो इसको टॉन्टबाजी कर रहा है, तब उसको आना पड़ा सोशल मीडिया पे और अपना मुंह खोलना पड़ा। तो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा, और जो लोग न्यू आ रहे हैं प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए मैं यहाँ पे फिर से कहती हूँ, अच्छा नहीं लगता जब घर के रिश्ते, ठीक है, ख़राब होते हैं और स्पेशली सोशल मीडिया पे आते हैं। लेकिन फिर से यहाँ पे जो कंट्रोवर्सी है इस टाइम, इसको ख़त्म करा जाए, बैठ के बात करो। बहुत बुरा लगता है सोशल मीडिया पे आके जब लोग, मतलब अब तो बहुत आगे तक बातें जा रही हैं, अब आज लखन को भी लाइव आना पड़ा। तो आप लोगों का क्या कहना है इस बारे में प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दुख होता है, इनफैक्ट बहुत दुख होता है। और गोलू गोलमाल जी ने भी आज कमेंट किया था मेरे को मेरे वीडियो पे, थैंक यू सो मच. आप आए, आप लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं। और देखिए अपना रिएक्शन देने का तरीका होता है, गाली गलौच और हाइपर होके ऐसे तो कोई भी बोल सकता है, लेकिन यहाँ पे फैक्ट्स के साथ बात करना, ठीक है, रियलिटी पे बात करना, और जो हम लोग वीडियोस में देखते हैं उसके हिसाब से आ, है ना, अपना रिव्यू देना, तो मैं इस पर बिलीव करती हूँ। बाकी यस मैं कहती हूँ सब सबको भगवान खुशी दे।
और जो हो ना वो ही दिखाओ, बहुत चीज़ें मतलब शो शो ऑफ़ किया गया। और फैमिली में दरारें, ठीक है साफ साफ देखी जा चुकी हैं, देखी, बाकी लोग कह भी रहे हैं Lakhan भाई को कि आप आइए और आपको वो जो घर है, अब आपको रेंट पे ही रहना चाहिए, वो घर दे दो, जब इतना कुछ हो गया है तो। लेकिन मैं फिर भी कहती हूँ कि नहीं, अपने जो भी डिफरेंसेस है उसे सॉर्ट आउट करने की बहुत कोशिश करिए अपनी तरफ़ से। कोई भी फैमिली नहीं टूटनी चाहिए, सब फैमिली खुश रहनी चाहिए, ठीक है? तो इसी नोट पे मैं आप लोगों को गुड नाइट कह रही हूँ और हो सकता है मैं ये सुबह डालूँ और हो सकता है मैं अभी थोड़ी देर में ही वीडियो ये पब्लिक कर दूँ। बाकी देखिए अनलिस्टेड वाली बात आज Lakhan ने भी बता दी। फ़ैन पेज फ़ैन पेज आप जाके रिएक्शन चैनल्स वालों को, है ना, बोल रहे हो कुछ आ, पता नहीं क्या क्या लिखवा रहे हो, लेकिन सच्चाई आप भी जानते हो। देखिए जो लोग यूट्यूब पे होते हैं उन्हें पता होता है कि वो साइन का मतलब क्या होता है, वो अनलिस्टेड तभी होता है, है ना। फ़ैन पेज के पास अनलिस्टेड वीडियो का वो भी उसके साथ जाना, या फिर फ़ैन पेज ही आपका है, फ़ैन पेज के पास कैसे एक्सेस था आपके यूट्यूब चैनल का, ये भी सोचने वाली बात है, है ना। तो लोग भैया क्वेश्चन तो करेंगे, सवाल तो उठाएंगे ही, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching. And yes, आज की जो लाइव थी उस टाइम नीतू नहीं थी, I think वो एडिटिंग वगैरह कर रही थी। थोड़ी देर के लिए कीर्ति ने ज़रूर बोला था, और भाई वहाँ पे विवेक चौधरी को ओपनली बोल दिया है कि उतना ही बोलो, ठीक है। पुराने टाइम पे भाई रोए थे, गिड़गिड़ाए थे कि फिर वीडियोस डिलीट करवाई गई थी, है ना। तो पुरानी चीज़ों को याद किया हुआ है। <laughs> तो चलो अब हो सकता है भाई यहाँ पे रुकेंगे, आपको क्या लगता है विवेक चौधरी, या फिर नहीं भाई? हम्म ऐसे आज पूरी वीडियो में आपने देखा था कितनी टॉन्टबाजी की जा रही थी, हम्म कि जो आप अंदर से हो, आप सच्ची हो भम्मू, बाहर कुछ अंदर कुछ, ऐसा नहीं है। जो रील में दिखती हो वही रियल लाइफ में हो, बहुत सच्ची मूरत हो। और पाई बहुत अच्छे आदमी हैं, बहुत पॉजिटिव वाइब्स आती हैं, बहुत सारी चीज़ें बोली जा रही थी। और जहाँ से हमें पॉजिटिविटी मिले हमें उनको अपने पास ही रखना चाहिए, है ना। मुझे हमें आपकी बहुत ज़रूरत है। तो अंकल जी ने और आंटी जी ने भैया हाथ मिला लिया है, किससे? विवेक चौधरी से। और किसको हराने के लिए? अपने सगे बेटे को, मतलब खून को। ये चीज़ें तो सही में और ही बहुत ज़्यादा वर्स्ट होती जा रही हैं। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और जो लोग भी न्यू आ रहे हैं आपका बहुत बहुत welcome है। देखिए मैं फिर से कहती हूँ, जिसको मेरी वीडियो अच्छी नहीं लगती है आप आएंगे और इस टाइम ही रात के टाइम में आके अंट शंट जो उनके <laughs> चैनल से आते हैं लोग, फेक आईडीज़ वाले कह लो या फिर है ना कुछ कमेंट्स लिख के जाते हैं, तो आप लोग प्लीज़ मेरी वीडियोस मत देखिए। मैं अपने सब्सक्राइबर्स के लिए वीडियोस बनाती हूँ, ठीक है। मैं जिनको सपोर्ट कर रही हूँ मैं उनके सपोर्ट में वीडियो बनाती हूँ, तो ये मेरा अपना डिसीजन है, ठीक है। और मैं वीडियोस बनाऊँगी, मैं डरती नहीं हूँ। चलिए बाय बाय।